तो भाई अभी हमने पीसी बिल्ड की वीडियोस बनाई, पहले 80,000 वाला पीसी बिल्ड करा था जो हमारा 1080p gaming PC था, उसके बाद ऑल AMD 70,000 का पीसी बिल्ड भी करा था। और ये जो पीसी बिल्ड्स रहते हैं ना हमारे, उसके अंदर सिर्फ हम ना पीसी की कॉस्टिंग जोड़ते हैं। लोग हमारे से बहुत पूछते हैं कि भैया मॉनिटर भी तो बता दिया करो, मतलब पीसी बिल्ड करेगा बंदा मॉनिटर नहीं लेगा क्या? मैंने कहा बात तो बिल्कुल सही है। तो आज हमारे पास है ViewSonic की तरफ से Omni VX2779 HD Pro gaming monitor. अब जितने भी बजट वाले फुल एचडी मॉनिटर होते हैं ना, वो यूजुअली 144 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आते हैं। ये मॉनिटर आता है 27 इंचेस की Display के साथ, साथ में 180 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। तो भाई साहब फुल एकदम ई स्पोर्ट्स वाला मामला इसके अंदर करेंगे। 27 इंचेस की बड़ी Display है और बहुत लोगों के माइंड में ये डाउट भी है कि 27 इंचेस में फुल एचडी पिक्सेलेटेड तो नहीं दिखता, कैसा एक्सपीरियंस मिलता है, सारा हम इस वीडियो में कवर करेंगे। एंड सबसे बेस्ट पार्ट इस मॉनिटर की प्राइसिंग, भाई इलेवन ट्रिपल नाइन का ये मॉनिटर है। तो यहाँ पे हमारे को कुछ ऐसा मॉनिटर मिल जाता है, नीचे हमारे को ViewSonic की तोते वाली ब्रांडिंग मिल जाएगी। और ViewSonic के मॉनिटर्स का सबसे बेस्ट पार्ट जो मेरे को लगता है भाई, इनकी बिल्ड क्वालिटी। यहाँ पे इसका बेस स्टैंड ही आप देख लो, ट्रायंगुलर शेप का बेस स्टैंड मिलता है और ये बेस स्टैंड पूरा मेटल का मिलता है हमारे को, इसकी बैक की स्टेम से लेके बेस तक। और स्टडी बेस स्टैंड होने की वजह से जो स्क्रीन वॉबल है ना इसका हमारे को काफी कम मिलता है। मतलब ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही नहीं मिलता, लेकिन इस प्राइस पॉइंट पर अगर आप दूसरे मॉनिटर्स देखोगे ना तो उसके अंदर काफी ज्यादा हिलावट मिलती है, उनके कंपैरिजन में इसके अंदर इतने ज्यादा नहीं है। बैक से पूरा मॉनिटर ये पॉलीकार्बोनेट बिल्ड का है। एंड ओवरऑल अगर पूरे मॉनिटर की बिल्ड क्वालिटी को अगर कंक्लूड करूँ ना तो अच्छी खासी सॉलिड बिल्ड के साथ आता है, फिर चाहे मेटल हो गया या चाहे इसका प्लास्टिक हो गया। और इस मॉनिटर में हमारे को हंड्रेड बाय हंड्रेड वीजा माउंट का भी सपोर्ट मिलता है। बाकी नीचे यहाँ पे हमारे को OSD के Controls मिल जाएंगे। और अगर पोर्ट्स पे नजर मारते हैं तो हमारे को एक डीपी पोर्ट मिल जाएगा, दो HDMI 1.4 के पोर्ट मिल जाते हैं, एक 3.5 mm वाला ऑडियो पोर्ट भी मिल जाएगा। आपको मान लो हेडफोन लगाना हो या स्पीकर वगैरह कनेक्ट करने हो तो डायरेक्टली आप मॉनिटर से कनेक्ट कर सकते हो। एंड एक पावर इनपुट का पोर्ट मिल जाता है। और अगर आप नोटिस करोगे ना इस मॉनिटर की थिकनेस हमारे को ज्यादा नहीं मिलती, काफी स्लिम मॉनिटर है, क्योंकि इसका जो पावर अडाप्टर है ना वो हमारे को सेपरेटली मिलता है। मॉनिटर के अंदर पावर सप्लाई नहीं है, इसकी वजह से मॉनिटर थोड़ा मोटा हो जाता है और भारी भी, ये थोड़ा हल्का मामला है। एंड the main part भाई, Display सबसे ज्यादा मैटर करती है मॉनिटर के अंदर। इसके अंदर हमारे को 27 इंचेस की फुल एचडी 1920 बाई 1080p की IPS Display मिलती है और ये हमारी एंटी ग्लेयर Display है, तो रिफ्लेक्शन वगैरह का ऐसा कोई सीन नहीं है। 16:9 एस्पेक्ट रेशियो के साथ आती है और 165 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलेगा हमारे को विदाउट ओवरक्लॉकिंग। लाइक जब आप पहली बार मॉनिटर प्लग इन करोगे उसके बाद आपको इसकी OSD settings में जाके ना ओवरक्लॉकिंग होने के बाद तब ये 180 हर्ट्ज अचीव करता है एंड 180 हर्ट्ज पीसी के अंदर शो भी करता है। एंड जैसे कि 27 इंचेस की अच्छी खासी बड़ी Display है तो बढ़िया व्यूइंग एरिया यहाँ पे हमारे को मिल जाता है। और अगर आप बेजल पे नजर मारोगे तो टॉप लेफ्ट और राइट में इक्वल बेजल हमारे को मिलता है और बेजल काफी पतले भी हैं। एंड बॉटम में हमारे को मोटी चिन मिल जाएगी क्योंकि यहाँ पे ViewSonic की ब्रांडिंग हो रखी है। एंड मेनली हमारे दिमाग में आता है कि बजट वाला मॉनिटर है तो उसके अंदर कलर gamut अच्छा नहीं होगा, बट ये मॉनिटर अच्छे कलर gamut के साथ भी आता है। यहाँ पे हमारे को 95% sRGB मिल जाती है, 79% Adobe RGB, 84% P3 and 76% NTSC। और साथ में जो इसकी ब्राइटनेस है वो हमारे को 250 निट्स मिलती है, जो कि इस प्राइस पॉइंट के हिसाब से ठीक है। under 15000 वाले कोई भी Gaming monitor आप लोगे ना, सबके अंदर 250 निट्स की ब्राइटनेस ही मिलती है, जो कि ठीक है। लाइक अगर आप इंडोर में यूज कर रहे हो, अच्छा खासा वेल लिट रूम भी है, तब भी ब्राइटनेस हमारे को सही दिखाई दे जाती है। और जैसे कि हाई रिफ्रेश रेट वाला मॉनिटर है तो रिस्पॉन्स टाइम बहुत मैटर करता है। ब्रांड का कहना है वन मिली सेकंड रिस्पॉन्स टाइम हमारे को इसके अंदर मिलेगा, लेकिन उसके अंदर एक कैच है, इसके अंदर एमपीआरटी का एक ऑप्शन मिलता है OSD Controls में जाके। एमपीआरटी का मतलब मोशन पिक्चर रिस्पॉन्स टाइम। जब उस ऑप्शन को हम ऑन करते हैं ना तब ये वन मिली पे शिफ्ट होता है, ऑफ पे नहीं होता। एंड अगर आप एमपीआरटी को ऑन करते हो ना तो इसकी ब्राइटनेस गिर के 210 निट्स हो जाती है, जो कि काफी कम फील होती है। एंड ये जो एमपीआरटी वाला ऑप्शन है ना, ये ई स्पोर्ट्स वगैरह में ज्यादा काम आता है, या फिर कोई फास्ट पेस्ड गेम खेल रहे हो। फास्ट पेस्ड गेम्स में क्या होता है ना, आप जैसे फास्ट मूवमेंट करते हो तो ट्रेल्स वगैरह दिखाई देते हैं। एमपीआरटी ऑन करने के बाद कोई एज सच ट्रेल्स वगैरह इस मॉनिटर में नहीं दिखाई देते। हमने यूएफओ टेस्ट किया था और उसको स्लो मोशन पे रिकॉर्ड किया था और आप अपने सामने देख सकते हो कोई एज सच ट्रेल्स वगैरह भी नहीं है एंड इवन कोई पिक्सल ओवरशूट भी नहीं है इसके अंदर। और जैसे कि बढ़िया कलर gamut हमारे को इसके अंदर मिलता है, अच्छी एसआरजीबी वैल्यू हमारे को इसके अंदर मिलती है, तो कलर एक्यूरेसी वाले आपको टास्क करने हो, फोटो एडिटिंग करनी है, वीडियो एडिटिंग करनी है, उसके अंदर कलर ग्रेडिंग करनी है, तो ये मॉनिटर आपको डिसअपॉइंट नहीं करेगा उस केस में भी। और बाकी अगर आप वीडियोस वगैरह देखते हो, गेम्स वगैरह खेलते हो और ओटीटी पे मूवीज वगैरह एंजॉय करते हो तो उसके अंदर भी इसकी Display डिसअपॉइंट नहीं करती, लाइक जिस प्राइस पॉइंट पे आता है। एंड यस, इस मॉनिटर के अंदर हमारे को एच डी आर टेन का भी सपोर्ट मिलता है, लेकिन इस मॉनिटर के अंदर ना एच डी आर के अंदर एक छोटा सा कैच है। अभी जो ये फुटेज चल रही है ना, ये एच डी आर ऑफ पे चल रही है और आप देख सकते हो, आपको लग रहा हो भैया कलर बढ़िया आ रहा है, एकदम कोई दिक्कत नहीं है। अभी यहाँ पे अगर हम एच डी आर को ऑन कर देते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो कितने फीके फीके कलर हो गए हैं एकदम से ना, मतलब सब कुछ वॉश आउट सा हो गया, ऐसा लग रहा है लॉग में वीडियो बना रखी है। अब इस मॉनिटर के OSD Controls में जाके भी हमारे को एचडीआर का ऑप्शन मिलता है, वहां से जब उसको हम ऑन करेंगे ना तब प्रॉपर इसका एचडीआर काम करता है। और अब आप देख सकते हो क्या बढ़िया कलर्स निकल के आ रहे हैं एचडीआर में भी। एंड इस मॉनिटर के अंदर हमारे को ब्लैक स्टेबलाइजेशन भी मिल जाती है। Gaming monitor के अंदर ये फीचर काफी काम आता है। अगर आप कोई डार्क गेम खेल रहे हो जिसके अंदर अंधेरा बहुत ज्यादा है, जैसे कोई भूत भूत वाले गेम खेलता है उसमें बहुत डार्क होता है, 250 निट्स की ब्राइटनेस है तो इतना क्लियर दिखाई नहीं देता, तो ब्लैक स्टेबलाइजेशन आप बढ़ा सकते हो, जिसकी वजह से जो ब्लैक पार्ट है थोड़ा ग्रेइश हो जाता है और आपको विजिबल रहता है, मतलब डार्क गेम्स के अंदर अंधेरा कायम रहे। एंड Adjustments के मामले में सिर्फ एक ही Adjustments मिलती है हमारे को इस मॉनिटर में, जो कि टिल्ट Adjustments. मेरे हिसाब से पिवट और हाइट Adjustments भी होनी चाहिए थी। आपका क्या मानना है कमेंट में बताना। And now the main part, gaming monitor है तो Gaming experience कैसा रहा। मैंने पीसी पे इसके अंदर सी एस टू और वैलोरेंट खेल के देखा, मेरे को उसके अंदर कोई दिक्कत नहीं आई। एमपीआरटी ऑन पे थोड़ी सी ब्राइटनेस कम फील होती है, वैसे एमपीआरटी ऑन और ऑफ पे मेरे को पर्सनली ज्यादा डिफरेंस फील नहीं हुआ, क्योंकि मैं एक कैजुअल प्लेयर हूं। अगर आप एक सीरियस ई स्पोर्ट्स प्लेयर हो तो वो चीज आपके लिए मैटर करेगी। एंड बात करते हैं डार्क गेम्स के बारे में, तो हॉगवर्ट्स लेगेसी हम इसके अंदर खेल के देख रहे थे, उसके अंदर जो नाइट वाला टाइम होता है ना उसके अंदर काफी डार्कनेस हो जाती है, तो ब्लैक स्टेबलाइजर वहां पे काम आ गया था, काफी ठीक ठाक दिख जाता है डार्कर एरियाज में भी उसकी वजह से ना। एंड अगर आपके गेमिंग सेटअप पे कोई गेमिंग कंसोल वगैरह भी है, लाइक प्ले स्टेशन या एक्सबॉक्स वगैरह, तो वो कंसोल हमारे टेन एटी पी रेजोल्यूशन को सपोर्ट करते हैं। इवन पी एस फाइव भी टेन एटी पी को सपोर्ट करता है। तो इस मॉनिटर पर हमने पी एस फाइव लगा के स्पाइडरमैन टू भी खेल के देखा, उसके अंदर भी भाई हमारे को कोई दिक्कत नहीं आई, बढ़िया एक्सपीरियंस मिल रहा था। एंड जैसे कि वन एटी हर्ट्ज का Gaming monitor है तो ई स्पोर्ट्स में one eighty F P S capable system भी आपके पास होना चाहिए, तभी तो इसके फुल पोटेंशियल का मजा ले पाओगे। एंड यस, एक चीज का ध्यान रखना, इसके अंदर कोई भी एएमडी फ्री सिंक या एनवीडिया जी सिंक का सपोर्ट नहीं है। तो अगर आपके पास तगड़ा पीसी है जिसके अंदर ज्यादा एफपीएस आ रहे हैं, लाइक वन एटी एफपीएस से ऊपर आ रहे हैं, तो आपको इसके अंदर स्क्रीन टेयरिंग वगैरह मिलेगी। वैसे उसका भी सॉल्यूशन है, गेम के अंदर आपको we sink का ऑप्शन मिलता है, आप वो ऑन कर लो, लेकिन उस ऑप्शन से आपके जीपीयू पर लोड आता है और थोड़े एफपीएस ड्रॉप हो जाते हैं। एंड सबसे मेन सवाल कि भाई 27 इंचेस में फुल एचडी मॉनिटर हमारे को पिक्सेलेटेड फील तो नहीं देता? तो भाई इसका सिंपल सा आंसर है, अगर आपने 32 इंचेस का 4K मॉनिटर या 27 इंचेस का 1440p मॉनिटर आपने चला रखा है, तब आपको ये पिक्सेलेटेड फील देगा। अगर आपका पहला 27 इंचेस का फुल एचडी मॉनिटर है लाइफ का पहला, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। इवन अगर आप 24 इंचेस से 27 इंचेस पे शिफ्ट हुए हो, फुल एचडी से फुल एचडी पे ही आए हो, तब भी आपको ऐसा कोई इशू फील नहीं होगा।
अब जरा OSD Controls पे नजर मार लेते हैं। यहाँ पे आप पहला बटन प्रेस करोगे तो सारे व्यू मोड आपको मिल जाएंगे, जैसे जैसे आपको गेम खेलना है, जिस टाइप का कंटेंट कंज्यूम करना है, यहाँ पे सारे आप मोड सेलेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पे हमारे को मेन मेन्यू मिल जाएगा जिसके अंदर आप इनपुट सिलेक्शन कर सकते हो, ऑडियो एडजस्ट कर सकते हो। वैसे तो इसके अंदर स्पीकर नहीं है, कोई हेडफोन वगैरह या एक्सटर्नल स्पीकर लगाओगे ना उसकी वॉल्यूम एडजस्ट करने के लिए है ये। और यहाँ पे भी हमारे को व्यू मोड वगैरह मिल जाएंगे, कलर्स वगैरह आप एडजस्ट कर सकते हो, कंट्रास्ट, ब्राइटनेस, टेम्परेचर वगैरह। उसके अलावा इमेज एडजस्टमेंट के लिए बहुत सारी चीजें हमारे को यहाँ पे मिल जाती है। एंड सेटअप मेन्यू मिल जाएगा जो हमारे को ज्यादातर सारे मॉनिटर से मिल जाता है। इसके अंदर आप variable refresh rate on off कर सकते हो, एचडीआर का ऑप्शन मिल जाएगा, ओवरक्लॉकिंग इन्फॉर्मेशन, OSD time out, ये सब बेसिक फीचर्स है।
तो भाई ये था पूरा review ViewSonic Omni VX2779 HD Pro gaming monitor का। ये मॉनिटर आपको आज की डेट में 12000 का मिल जाएगा, 11999 टू बी स्पेसिफिक। एंड इस सीरीज के अंदर सिर्फ यही मॉनिटर नहीं है, आपको तीन और वेरिएंट भी मिलेंगे जिसके अंदर 27 इंचेस भी है, 32 इंचेस भी है, फुल एचडी वाला वेरिएंट भी है, इवन 2K वेरिएंट भी आपको मिल जाएगा, स्टार्टिंग फ्रॉम 10000 टू मैक्सिमम 25000। सबके लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहो तो वहां पे जाके चेकआउट कर सकते हो। एंड बात करते हैं इस मॉनिटर के कंक्लूजन की, तो भाई 12000 के हिसाब से मेरे को इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं लगी। एक छोटी सी दिक्कत लगी, वो है एडजस्टमेंट को लेके। हाइट और स्विवल एडजस्टमेंट भी मिल जाती तो थोड़ा सोने पे सुहागा हो जाता। वो आपके लिए कितना मैटर करता है वो आप डिसाइड कर सकते हो। बाकी आपके क्या थॉट्स है इस मॉनिटर के बारे में मेरे को कमेंट में जरूर बताना। एंड आप कौन सा मॉनिटर यूज कर रहे हो, इसी प्राइस पॉइंट पे कोई और मॉनिटर का रिव्यू चाहते हो वो भी कमेंट में लिख सकते हो। पसंद आई वीडियो लाइक मार देना, पहली बार आया हो सब्सक्राइब। मिलता है नेक्स्ट वीडियो, अब तक के लिए बाय।